कॉर्बिन मल्टी न्यूज में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं खबर आज तक आज स्रिसिद्ध बीट बाला जी मंदिर कोसी घाट रामनगर में सावन माह के तीसरे सौबमार को नाग पंचमी के दिन मंदिर परिसद में काल सर्भ योग की पूजा का आयूजन किया गय जिसमें दर्जनों भक्तों के द्वारा बढ़ चल कर हिस्सा लिया गया और सद्धा भाव से काल सर्भ योग की पूजा की इस पूजा में नोगरे शांती वस्तु पूजन योगनी पूजन पंचाग वेदी पूजन आदी किया गया प्राता काल सही मंदिर में भक्तों के द में बरकत होती है यहाँ पूजा अचार भूवन चन्तिवाडी अचार दिनेस ममगई के निर्देशा अनुसार कराएगी जिसमें बनारा से आए अचार राम देपांडे रामनेगर से अचार नवीन शर्मा नंदा बल्ला बुधानी ने भी सोहयो किया कलपी ब्रैवस्तम्मन्वंतरी अश्टा बिन्स्ततने गल्यूगी गली पर्थम चरने जम्रिपती पिक्रमाधित्य राज्या कह प्रदमासु वत्तमाशी स्रावनमाशी सुही शुक्लपक्षी वद्याब्यापन्याम पंचिम्याम के दूहू बूरो अधेलेहखेपादव मग्रवेवाण आछादयायाबिया स्रावनम पुरभस्तम्माध्वधत्याम अगलीक बच्वाध्याम लोगेट भाँ नवाँ राजमांति पुपस्ट्रह्मां, ओमाश्वजादो जोदिखांति पाश्वांदो तरुजा, पाशोवषवजेवस्वरूपुस्तिसांके स्विवाद। काल सर प्योग की पूजा करवाने के लिए क्या ही ये काल सर प्योग और इसकी पूजा क्यों करवाना अवश्चक है देखें काल सर प्योग से अनेक तरह से जीवन में परिशानिया आती है और वो परिशानी को दूर करने के लिए और उत्र उत्र वृद्धी के लिए हाग उदय के लिए काल सर प्योग का पूजा करवाना जो हुदी काल सर्भ क्यों आता आपकिसी की राशी में जैसे राहुकेतु के मध्ध में जब सारे गरहा जाते हैं तो काल सर्भ योग बनता है और वह विक्ति को वह पीड़ा देना प्रारंब कर देता है और इसको पित्र दोस्त के कारण में ऐसा योग बनते हैं पूजा की जाती है किस स्थान पर कराना उच्छी होता है। ऐसे तो महा काल में सरवुत्तम है लेकिन जहां पे बगल में नदी हो फिपल का पीड़ मंदीर हो। जैसे कि यहाँ पे जो मंदिर है, बाला जी का मंदिर है, यहाँ पे बगल में कोश्की नदी है, पिपल का पेड़ भी है, शिव जी भी है और हनमान जी भी हैं, जो नौकरहों को सांथ करने वाले हैं, तो यह ऐसा पावन स्थान हो, तो इस अस्थान पे गर आप शांकाल